तो हम लोग आज वाल मेक ओवर करने वाले हैं अगर आप लोग मेरे चैनल पर फरस्ट टाइम आये हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा अब लोग जैसे की देख सकते हैं मेरे घर की ये वाल वाइट कलर से कवरड़ है आज मैं इसको एक निव लुक देने वाली हूं तो मैंने सबसे पहले एक सरकल शेप क्रियेट करने की कोशिश की है मैं एक बड़ा सा सरकल ढ़ो करने के बाद अब मैं सरकल में पैंट करना स्टाइट कर दूंगी तो मैंने इस एरिये के लिए येलो कलर चूस किया है मैं आज की वीडियो में इस वाल को हाइलाइट करने वाली हूं और ना ऐसे छोटे मोटे वाल्स तो आप लोग इसली खुद भी पैंट कर सकते हैं खुद पैंट करने का वज़ा ही कुछ अलग होता है आप लोग ज़रूर ट्राइकर के देखिएगा तो बस अब हमारी वाल्स भी रेडी हो चुकी है तो अब हम इस सरकल के लिए शैल्फ बनाएंगे तो मैं दो शैल्फ बनाने वाली हूँ मैंने इसका साइज 15 इंजिस लैंट रखी है और 9 इंजिस बिर्द रखी हूँ इसी साइज के मैंने दो प्लाइवूड पीसिस कट कर लिया है तो यह देखिए हमें कुछ इस टाइब की भी स्टिक्स चाहिए होंगी फिर इस टाइब से हमें प्लाइवूड के एक साइड में ऐसे टू स्टिक्स लगा देनी है जिसका साइज मैंने 7 इंचिस लैंफ एंड टू इंचिस विर्द ली हूँ इसके बार में मैंने यह पुट्टी और फैविकोल का पैस्ट लिया है इस पैस्ट को मैं प्लाइवूड पर लगा दूंगी और फिर मैं इसे ड्राइ होने के लिए रख दूंगी तो यह देखिए मैंने दोनों शाल्फ पर वाइट एशन पैंट कर लिया था तो आप लोग वाइट या जो भी कलर्स करना चाहते हैं वो कर लीजेगा और गाइस मैंने जो स्टिक्स लेती उनको मैंने कुछ इस टाइप से लगा दिया है अगर आप भी इसी टाइप से बनाना चाहते हैं तो आप देख लीजेगा मैंने किस टाइप से ये स्टिक्स लगाई है आप भी ऐसे ही लगा लीजेगा तो यह देखिए मैंने दोनों शाल्फ फ्रैडी कर लिये हैं तो अब हम वाल पर मार्क करके ड्रिल मशीन से वाल में हॉल कर देंगे इसके बाद हमें शैल्फ को वाल पर लगा देना है तो यह देखिए अब हमारा बन कर रेडी है आप चाहिए अपने हिसाब से जो डेकोर करना चाहते हैं वोट डेकोरेशन पीसे इस पर रख सकते हैं इस पर रख सकते हैं प्लीस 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 दों फोगेट तो लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब मिलते नेक्स वीडियो में